Thermochemistry का लेक्चर नंबर वन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें मैंने आपको फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स के न्यूमेरिकल्स कराए थे। आज हम Thermochemistry का सेकंड लेक्चर डिस्कस करने जा रहे हैं। इस लेक्चर के अंदर मैं आपको Hess's law के न्यूमेरिकल सिखाऊंगा। Hess's law के न्यूमेरिकल्स तीन तरह के हैं, लेकिन आज हम सिर्फ हीट ऑफ रिएक्शन वाले न्यूमेरिकल्स करेंगे, यानी हम वो न्यूमेरिकल्स करेंगे जिसमें हम रिएक्शन की हीट को कैलकुलेट करेंगे। फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम हीट ऑफ फॉर्मेशन के न्यूमेरिकल्स करेंगे और फिर लास्ट में बॉन्ड हैबर साइकिल के न्यूमेरिकल्स। अच्छा, इस न्यूमेरिकल, इस केस की अगर हम बात करें तो इसके न्यूमेरिकल्स का सिर्फ एक ही फार्मूला है, लेकिन वो फार्मूला थोड़ा सा मुश्किल है, ये फार्मूला आपको याद करना पड़ेगा। इस फार्मूले को अगर मैं आसान करके आपको समझाना चाहूँ तो जब भी आप किसी भी रिएक्शन की हीट निकालना चाहें तो उस रिएक्शन की प्रोडक्ट की हीट की वैल्यू में से रिएक्टेंट की हीट की वैल्यू माइनस कर दें। दोबारा बताता हूँ। फॉर एग्जांपल, आप ये चाहते हैं कि किसी रिएक्शन की हीट कैलकुलेट करें, तो आप क्या करेंगे, उस रिएक्शन के अंदर जितने भी प्रोडक्ट्स होंगे, प्रोडक्ट्स का मतलब एरो के बाद जो केमिकल्स लिखे होते हैं इक्वेशन के अंदर, तो एरो के बाद जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उन सब की हीट लें, उन्हें जमा करें और फिर उसमें से रिएक्टेंट की हीट को माइनस कर दें, तो आपके पास जो हीट की वैल्यू आएगी उसे हम बोलेंगे रिएक्शन की हीट, यानी हीट ऑफ रिएक्शन। तो प्रोडक्ट की हीट लें, उसमें से रिएक्टेंट की हीट माइनस कर दें, तो जो जवाब आता है उसे हम कहते हैं रिएक्शन की हीट। आ, मैं आपको चीज़ें क्लियर कर देता हूँ थोड़ा सा। यहाँ पर डेल्टा एच लिखा हुआ है। डेल्टा एच का मतलब होता है चेंज इन इंथैल्पी। इंथैल्पी का मतलब होता है सिस्टम की टोटल हीट। इंथैल्पी को हम डिफाइन ऐसे करते हैं कि the total heat content of the system, यानी एक सिस्टम की जो टोटल हीट होती है उसे हम इंथैल्पी कहते हैं। तो रिएक्शन की इंथैल्पी बराबर होती है, इसका मतलब होता है समीशन। समीशन का मतलब है जमा करना। एनपी का मतलब number of moles of product. यानी अगर आपने इक्वेशन देखी हो तो इक्वेशन में एरो लगा होता है, एरो के बाद बहुत सारे केमिकल्स लिखे होते हैं, तो उन केमिकल्स के साथ जो नंबर्स लगे होते हैं उन्हें आप एनपी बोलेंगे। इसी तरह से एनआर क्या होगा, जो एरो से पहले के केमिकल्स हैं यानी कि रिएक्टेंट्स, तो उनमें जो नंबर लगा हुआ होगा उसे हम एनआर कहेंगे। ये अगर आपको बात नहीं भी समझ आ रही तो ये रहने दें आप, ये आपके काम की भी नहीं है। आपको बस इतना पता होना चाहिए कि हम प्रोडक्ट की वैल्यू लेंगे, उसमें से रिएक्टेंट की वैल्यू को माइनस कर देंगे, तो जो जवाब आएगा उसे हम बोलेंगे हीट ऑफ रिएक्शन। अब मैं आपको पहला न्यूमेरिकल कराने जा रहा हूँ, उससे पहले आपने एक बात याद रखनी है कि जब भी हम रिएक्शन की हीट को कैलकुलेट करेंगे तो उसमें से आपने ऑक्सीजन को नेग्लेक्ट कर देना है, ठीक है। ऑक्सीजन को हम इंक्लूड नहीं करते क्योंकि ऑक्सीजन हमारे पास फ्रिक्वेंटली अवेलेबल होती है हवा के अंदर, तो हम हवा से अगर ऑक्सीजन ले रहे हैं तो ऑक्सीजन को फिर हम कभी भी इंक्लूड नहीं करते।
पहला न्यूमेरिकल देखते हैं। पहला न्यूमेरिकल आपकी एग्जाम्पल का है। एग्जाम्पल आपकी बुक की है 11.3 और इस न्यूमेरिकल के अंदर वो आपसे कह रहा है कि कैलकुलेट द एंथैल्पी, आपने एंथैल्पी मालूम करनी है किसकी, कंबशन की। कंबशन का मतलब होता है किसी भी चीज़ को हवा की मौजूदगी में जलाना, किसी भी चीज़ को हवा की मौजूदगी में जलाना। जैसे अगर कोयला है तो कोयले को अगर आप जलाएंगे तो उसमें से जो धुआं उठेगा ये रिएक्शन कंबशन रिएक्शन कहलाएगा। तो आपने कंबशन रिएक्शन की इंथैल्पी को मालूम करना है 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर गिवन इन्फॉर्मेशन के मुताबिक। आपको एक इक्वेशन दी हुई है, इस इक्वेशन के अंदर ये जो एरो है ना, एरो के बाद जो कुछ लिखा होता है इसे हम प्रोडक्ट कहते हैं। और आप देख रहे हैं प्रोडक्ट के नंबर्स हैं 3 और 4, 3 और 4। ये क्या होगा, ये एन पी है, यानी एन पी क्या है, 3 और 4। तो एन पी का मतलब number of moles of product, वो आपको कैसे पता लगेगा, जो भी एरो के बाद आपको नंबर्स दिए हुए होंगे बड़े नंबर्स, वो कहलाएंगे एन पी। इनको जमा करना है, लेकिन मल्टीप्लाई करने के बाद जमा करेंगे तो इसे समीशन बोलेंगे। और यहाँ देख रहे हैं एरो से पहले जो नंबर्स हैं, यहाँ कुछ नहीं है तो 1 होगा, यहाँ 5 है, लेकिन ऑक्सीजन को तो हम इंक्लूड करते ही नहीं है, तो आप समझ लें कि ये लिखा ही नहीं है। ऑक्सीजन को मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि ऑक्सीजन को हम इंक्लूड नहीं करते। तो एन आर क्या होगा कि जो कुछ एरो से पहले है उसके नंबर्स क्या हैं, तो इसको तो हम इंक्लूड करेंगे नहीं, तो सिर्फ यहाँ देखेंगे यहाँ, तो यहाँ अगर कुछ नहीं है तो क्या होगा 1, यानी एन आर की वैल्यू कितनी है 1। तो एन पी की वैल्यू 3 और 4 है, जबकि एन आर की वैल्यू कितनी है 1। इनका डेटा बनाना बहुत आसान है। आप सिंपल क्या करेंगे, आप डेटा की हेडिंग डालेंगे। अच्छा, इसमें एक बात मैं आपको और बता दूं, अगर आप इसका डेटा ना भी बनाएं तो पेपर में मार्क्स नहीं कटेंगे, यानी इसका डेटा बनाएं ना बनाएं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब जो कुछ आपको दिया हुआ है सवाल के अंदर वही आप एज इट इज़ उतार दें, यानी ये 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 तीनों चीज़ें आप एज इट इज़ उतार दें। तो मैं इसको जल्दी से एज इट इज़ उतार देता हूँ। तो जो क्वेश्चन में दिया हुआ था वो डेटा हमने एज इट इज़ उतार दिया। एक चीज़ हम नहीं लिखेंगे कि हम मालूम क्या कर रहे हैं, रिएक्शन की हीट। तो हीट ऑफ रिएक्शन लिख के उसके आगे क्या बना देंगे, क्वेश्चन मार्क। अब हम जल्दी से हेडिंग डाल देते हैं सॉल्यूशन की। फॉर्मूला हमें ऑलरेडी पता ही है, थोड़ी देर पहले मैंने आपसे डिस्कस भी किया था। फॉर्मूला बस थोड़ा सा मुश्किल है, आपको याद करने में मुश्किल होगी, आप उसे 2-3 दफ़ा लिख लेंगे तो आपको याद हो जाएगा। तो मैं जल्दी से इसका फॉर्मूला लिख देता हूँ। तो ये फॉर्मूला मैंने लिख दिया। अब आपने इस फॉर्मूले को आ, में वैल्यूज़ रखना सीखनी है, काम की बात यह है। तो डेल्टा एच रिएक्शन को तो आप ऐसे ही लिख देंगे। अब आप क्या करेंगे, देखिए आपने क्या करना था, प्रोडक्ट में से रिएक्टेंट की वैल्यू माइनस। अब आप जल्दी से प्रोडक्ट को देखेंगे कि प्रोडक्ट है क्या। तो प्रोडक्ट कौन होता है, जो एरो के बाद होता है। तो देखें ज़रा एरो के बाद कौन है, एरो के बाद है 3 कार्बन डाइऑक्साइड, यानी 3 मोल कार्बन डाइऑक्साइड के और 4 मोल वाटर के। अब ज़रा जल्दी से कार्बन डाइऑक्साइड की वैल्यू देखें। देखें कार्बन डाइऑक्साइड की वैल्यू कितनी दी हुई है, 393.5, 393.5, 393.5, लेकिन नेगेटिव का।
और कार्बन डाइऑक्साइड हैं कितने? तीन। कार्बन डाइऑक्साइड की वैल्यू कितनी है? 393.5 और हैं कितने? तीन। तो आप क्या करेंगे, आप अपने सॉल्यूशन में यहाँ पर एक स्क्वायर ब्रैकेट लगाएंगे पहले तो, फिर आप राउंड ब्रैकेट लगाएंगे, फिर लिखेंगे negative three nine three point five, negative three nine three point five, क्योंकि यही वैल्यू थी कार्बन डाइऑक्साइड की। अब कार्बन डाइऑक्साइड थे कितने? तीन, तो आप मल्टीप्लाई किससे कर देंगे? तीन से। मैं दोबारा दिखा देता हूँ आपको, ये देखें, अगर आप इक्वेशन में देखें तो आपके पास तीन कार्बन डाइऑक्साइड है, तो मैंने वैल्यू को किससे मल्टीप्लाई कर दिया? थ्री से। अब आ जाएँ वाटर के ऊपर, तो वाटर कितने? चार। तो आप अब वाटर की वैल्यू को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? चार से। तो चलें वाटर की वैल्यू देखते हैं क्या है। देखिए लिखा हुआ है heat of formation of water equal negative two eight five point eight. तो हम जल्दी से लिख देते हैं negative two eight five point eight, और कितने वाटर थे? चार। तो हम इस वैल्यू को मल्टीप्लाई किससे कर देते हैं? चार से। जब प्रोडक्ट ख़त्म हो जाएंगे तो आप ब्रैकेट को बंद कर देंगे, फिर देखें फॉर्मूले का माइनस, तो आप माइनस लगाएंगे, फिर दोबारा ब्रैकेट लगाएंगे। तो प्रोडक्ट की वैल्यू तो हो गई। अब हम किसकी वैल्यू लिखेंगे? रिएक्टेंट की। रिएक्टेंट्स कितने हैं देखें, रिएक्टेंट्स दो हैं, यानी एरो से पहले दो वैल्यूज़ हैं, एक सी थ्री एच एट की और एक ऑक्सीजन की। तो ऑक्सीजन को तो हम नहीं देखते, तो उसे तो भूल जाएं। सी थ्री एच एट हैं कितने? कुछ नहीं है यहाँ पर, तो वन है। तो सी थ्री एच एट की वैल्यू अगर आप देखें तो डेटा में negative one zero three point nine है, तो आप जल्दी से लिख देंगे negative one zero three point nine, और थे कितने ये वन, तो मल्टीप्लाई किससे करेंगे? वन से। पहले आप आ, सर राउंड ब्रैकेट बंद करेंगे और फिर उसके बाद आप कौन सा ब्रैकेट बंद करेंगे? स्क्वायर ब्रैकेट। आखिर में जब सारा काम कर लेंगे तो स्क्वायर ब्रैकेट को बंद कर देंगे। अभी हम ऐसे तीन न्यूमेरिकल करेंगे तो आपको प्रैक्टिस हो जाएगी और ख़ुद ही। चलें अब जल्दी से हम कैलकुलेटर से वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई कर देते हैं। सबसे पहले आप क्या लिखेंगे कैलकुलेटर में? Negative three ninety three point five और इसे मल्टीप्लाई किससे कर देंगे? थ्री से। तो कैलकुलेटर आपको लिखा हुआ दे देगा one one eight zero point five. बिल्कुल इसी तरह से कैलकुलेटर में लिखेंगे negative two eight five point eight multiply by four, तो कैलकुलेटर आपको लिखा हुआ दे देगा negative one one four three point two. यहाँ पर आप अपना स्क्वायर ब्रैकेट बंद कर देंगे। अब आ जाइए दूसरी साइड पर, तो जब आप 103.9 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कैलकुलेटर आपको 103.9 लिखा हुआ ही दे देगा। अब आप क्या करेंगे, इन दोनों को कैलकुलेटर के थ्रू सॉल्व कर देंगे। तो जब आप इन दोनों को कैलकुलेटर के थ्रू सॉल्व करेंगे तो कैलकुलेटर आपको लिखा हुआ देगा two three two three point seven, और ये माइनस और माइनस क्या हो जाएंगे, plus one zero three point nine. अब कैलकुलेटर के थ्रू आप इन दोनों को भी सॉल्व कर लें तो कैलकुलेटर आपको इसको सिंप्लीफाई करके आंसर निकाल के देगा negative two two one nine point eight. Unit आखिर में आएगी किलो जूल पर मोल। अच्छा, याद रखिएगा कि <clears throat> आ, आप ये न्यूमेरिकल इंपॉर्टेंट है क्योंकि मॉडल पेपर में भी आया हुआ है।
थोड़ा सा सॉल्यूशन शायद मैं आपको दिखा नहीं पाया, लेकिन अब आप अब देख लें। तो सिंपल मैंने कुछ नहीं किया, आ, शायद पेपर थोड़ा सा नीचे हो गया था तो आपको ठीक से नज़र नहीं आया होगा। आप दोबारा देख लें इसको। आपने 393.5 को 3 से मल्टीप्लाई करा तो आ गया नेगेटिव 1180.5, और इस तरह से 258.8 को 4 से मल्टीप्लाई करा तो आ गया 1143.2। इन दोनों को आपस में सॉल्व कर दिया तो कैलकुलेटर ने लिखा हुआ दे दिया 2323.7। ये नेगेटिव और नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा तो 103.9। अब इन दोनों को कैलकुलेटर से सॉल्व करेंगे तो कैलकुलेटर लिखा हुआ दे देगा नेगेटिव 2219.8। आखिर में हम यूनिट लगा देंगे किलो जूल पर मोल। अच्छा, ये न्यूमेरिकल क्योंकि मॉडल पेपर में आया हुआ है तो इंपॉर्टेंट है। चांसेस ये हैं कि Hess's law जब पेपर में आएगा लॉन्ग के अंदर तो उस लॉन्ग के साथ ही ये न्यूमेरिकल आपको करने के लिए देते हैं, क्योंकि लॉन्ग 8 मार्क्स का हो गया है। तो पहले वो आपको Hess's law को डिफाइन करने के लिए देगा, उसको एक्सप्लेन करने के लिए देगा और फिर उसके साथ ये न्यूमेरिकल ऐड कर देगा। तो इस तरह से ये लॉन्ग कंप्लीट होगा। अब मैं आपको Hess's law of heat summation का दूसरा न्यूमेरिकल करा देता हूँ, हीट ऑफ रिएक्शन का ही। देखिए इस न्यूमेरिकल में वो आपसे कह रहा है in the manufacturing of ammonia, in the manufacturing of nitric acid यानी H N O three by Ostwald process. जब हम एच एन ओ थ्री बनाएंगे ओस्टवाल्ड प्रोसेस के ज़रिए तो एक इंपॉर्टेंट एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगा जो कि उन्होंने लिख के दिया हुआ है। एक इक्वेशन आपको लिख के दी हुई है कि चार एन एच थ्री हैं, वो पांच ऑक्सीजन से मिल रहे हैं और बना रहे हैं एन ओ और साथ में वाटर। फिर उसने आपको डेटा दे दिया, तो इस डेटा को यूज़ करते हुए हम क्या कैलकुलेट करेंगे, हीट ऑफ रिएक्शन। तो क्योंकि डेटा बनाना बहुत आसान है, हम सिर्फ क्या करते हैं कि जो वैल्यूज़ उसने हमें क्वेश्चन में दी हुई हैं वो हम एज इट इज़ अपने डेटा में उतार देते हैं। ये हमारे एक्सरसाइज का न्यूमेरिकल है, बुक के आखिर में जो एक्सरसाइज होती है ना, जब चैप्टर कंप्लीट हो जाता है तो उसका क्वेश्चन नंबर थ्री है ये। तो मैं जल्दी से डेटा की हेडिंग लगा के और यही डेटा सारा का सारा मैं कॉपी कर देता हूँ। तो वो सारा डेटा जो क्वेश्चन में लिखा हुआ था वो मैंने एज इट इज़ कॉपी कर दिया। डेटा बनाना इन न्यूमेरिकल्स का बहुत आसान है। और लास्ट में हम लिख देंगे कि हीट ऑफ रिएक्शन और उसके आगे क्वेश्चन मार्क। अब आप सॉल्यूशन की हेडिंग लगाएंगे और सॉल्यूशन की हेडिंग लगाने के बाद वही फॉर्मूला हम उतारेंगे और फिर हम उसे अप्लाई कर देंगे। तो मैं जल्दी से फॉर्मूला उतार देता हूँ। अब फॉर्मूला उतारने के बाद सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट की वैल्यू लिखेंगे, फिर हम उसमें से माइनस कर देंगे रिएक्टेंट की वैल्यू, तो हमारे पास हीट ऑफ रिएक्शन कैलकुलेट होके आ जाएगा। अब हम जल्दी से देख लेते हैं कि प्रोडक्ट कौन से हैं। तो देखें एरो के बाद जो चीज़ें होती हैं उन्हें हम प्रोडक्ट कहते हैं। तो एक प्रोडक्ट तो एनओ है और एनओ है कितने? चार। अब एनओ की वैल्यू कितनी है? देखें एनओ की वैल्यू ये आपको दी हुई नाइन्टी पॉइंट टू फाइव, तो ये आ गई आपके पास एनओ की वैल्यू। इसे हम किससे मल्टीप्लाई करके लिखेंगे? फोर से, क्योंकि एनओ की वैल्यू नाइन्टी पॉइंट टू फाइव है और एनओ है कितने? चार। और फिर वाटर की, वाटर हैं कितने? वाटर हैं छः। तो वाटर की वैल्यू को देखें, वाटर की वैल्यू आपको दी हुई है टू एटी फाइव पॉइंट एट। तो उसके बाद हम वाटर की वैल्यू लिखेंगे और उसे किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? सिक्स से, क्योंकि वाटर हैं कितने? छः। याद रखिएगा एनओ कितने हैं? चार और वाटर कितने हैं? छः। तो जल्दी से हम इनकी वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई कर देते हैं। हीट ऑफ रिएक्शन बराबर है एनओ कितनी वैल्यू है? नाइन्टी, लेकिन हैं कितने? चार। तो आप लिख देंगे ninety point two five multiply by four. इसी तरह से वाटर की वैल्यू कितनी है? टू एटी फाइव पॉइंट एट और मल्टीप्लाई किससे कर देंगे? सिक्स से, क्योंकि हैं कितने? छः। फिर नेगेटिव फॉर्मूले का अब हमें रिएक्टेंट्स की वैल्यू लिखनी है। रिएक्टेंट्स देखें कितने? दो। एक तो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन को तो हम देखते ही नहीं है, लेकिन दूसरा रिएक्टेंट कौन सा है? एन एच थ्री। हाँ, एन एच थ्री को हमें देखना पड़ेगा। अब एन एच थ्री की वैल्यू कितनी है? अगर आप एन एच थ्री की वैल्यू देखें तो negative forty six point one nine है और एन एच थ्री है कितने? फोर। तो आप क्या करेंगे, इस एन एच थ्री की वैल्यू को यानी negative forty six point one nine को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? फोर से। तो negative forty six point one nine multiply by four और फिर ब्रैकेट बंद। अब हम इसको जल्दी से क्या कर देते हैं? सिंप्लीफाई। तो जब आप नाइन्टी पॉइंट टू फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से तो कैलकुलेटर आपको लिखा हुआ दे देगा थ्री सिक्सटी वन। बिल्कुल इसी तरह से आप टू एटी फाइव पॉइंट एट को जब सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो कैलकुलेटर लिखा हुआ दे देगा one seven one four point eight. अच्छा जी, फिर फोर्टी सिक्स पॉइंट वन नाइन को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? फोर से, तो कैलकुलेटर आपको लिखा हुआ दे देगा वन एटी फोर पॉइंट फोर। अब आप क्या करेंगे, कैलकुलेटर में इन दोनों को लिखेंगे तो कैलकुलेटर आपको, कैलकुलेटर आपको इन दोनों को सॉल्व करके दे देगा। तो मैं इन दोनों का सॉल्यूशन लिख देता हूँ जल्दी से कि रिएक्शन की हीट बराबर है negative one three five three point eight. इसी तरह से नेगेटिव और नेगेटिव क्या हो जाएगा? पॉजिटिव। कितना? One eighty four point four. अब आप कैलकुलेटर में इन दोनों को भी सॉल्व कर देंगे तो कैलकुलेटर आपको लिखा हुआ दे देगा negative one one six nine point four kilo joule per mole. अच्छा, थोड़ी देर पहले मैंने जो मॉडल पेपर का जिक्र किया था वो रिवाइज मॉडल पेपर की मैं बात कर रहा था। मॉडल पेपर दो आए हैं फर्स्ट ईयर के, एक पहले आया था और एक उसके बाद दोबारा आया पैटर्न चेंज होने के बाद, जिससे हम कहते हैं रिवाइज्ड मॉडल पेपर। अब हम अपना आखिरी न्यूमेरिकल डिस्कस कर लेते हैं। ये भी आपकी एक्सरसाइज का न्यूमेरिकल है, न्यूमेरिकल नंबर फोर, एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर फोर। तो हम जल्दी से इसको डिस्कस कर लेते हैं।
तो न्यूमेरिकल में थ्योरी काफ़ी ज़्यादा उसने कही हुई है, आप डायरेक्ट इक्वेशन पर आ जाएं, आपके काम की चीज़ डायरेक्ट इक्वेशन है। तो एरो के बाद आपको आठ कार्बन डाइऑक्साइड्स दिए हुए हैं और नौ वाटर के मोल्स हैं, जबकि प्रोडक्ट में ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन को तो हम नहीं देखते। तो हमारे पास क्या रह गया, सी एट और एच एटीन, लेकिन यहाँ पर नंबर ऑफ मोल्स कुछ नहीं है तो क्या होगा, वन। तो एक रिएक्टेंट है जैसे दोनों न्यूमेरिकल्स में था और दो प्रोडक्ट्स हैं। अब मैं जल्दी से डेटा बना देता हूँ। डेटा में हम क्या करते हैं, जो वैल्यूज़ हमें क्वेश्चन में दी हुई होती हैं हम एज इट इज़ जल्दी से लिख देते हैं। तो मैं भी अभी इसको लिख देता हूँ जल्दी से। तो जो डेटा क्वेश्चन में दिया हुआ था, गिवन था, मैंने और लिख दिया जल्दी से। और अब हम लिख देंगे कि रिएक्शन की हीट हमें मालूम करनी है, तो enthalpy of reaction equal question mark. अब हम सॉल्यूशन की हेडिंग लगाएंगे और वही जो हमारा एक बड़ा सा फॉर्मूला था हम उसको मेंशन कर देंगे। मैं जल्दी से कर देता हूँ उसको मेंशन। तो अब हम क्या करेंगे, हम पहले प्रोडक्ट्स की वैल्यू लेंगे जैसे हमने बाकी दोनों न्यूमेरिकल्स में किया था, फिर हम उसमें से माइनस कर देंगे किसको, रिएक्टेंट की वैल्यूज़ को। तो देखिए प्रोडक्ट में हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड हैं और हैं कितने, आठ। तो जल्दी से हम कार्बन डाइऑक्साइड की वैल्यू को देखते हैं कितनी दी हुई है। तो देखें कार्बन डाइऑक्साइड की वैल्यू हमें दी हुई है three ninety three point five. तो मैं जल्दी से लिख देता हूँ कि कार्बन डाइऑक्साइड की वैल्यू कितनी है, three negative three ninety three point five. और कार्बन डाइऑक्साइड थे कितने, आठ। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको दिखाया था। चलिए हम दूसरा प्रोडक्ट देख लेते हैं। तो दूसरा प्रोडक्ट क्या है, वाटर। और वाटर है कितने, नौ। तो वाटर की वैल्यू कितनी दी हुई है आपको, वाटर की वैल्यू दी हुई है two eighty five point eight. तो जल्दी से लिख देते हैं negative two eighty five point eight multiply by nine, क्योंकि वाटर नौ थे, फिर नेगेटिव फॉर्मूले का। और अब हम आ जाएंगे रिएक्टेंट के ऊपर। तो देखिए रिएक्टेंट में आपको दो रिएक्टेंट्स थे, लेकिन वाटर ऑक्सीजन को तो हम देखते ही नहीं है, तो हमारे पास एक ही रिएक्टेंट बचा सी एट एच एटीन, जबकि ये कितने हैं, वन। तो हम इसकी वैल्यू को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, वन से। अब जल्दी से हम इसकी वैल्यू को देखते हैं। तो देखें इसकी वैल्यू गिवन है negative two two three point eight, तो negative two two three point eight multiply by one, और आखिर में हमने दोनों ब्रैकेट्स बंद कर दिए। अब आप क्या करेंगे, कैलकुलेटर से जल्दी से negative three ninety three point five को एट से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये तो आसान सा काम है, जल्दी से कैलकुलेटर से कर लीजिएगा। तो कैलकुलेटर आपको लिखा हुआ दे देगा नेगेटिव थ्री वन फोर एट, और फिर आप two eighty five point eight को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कैलकुलेटर लिखा हुआ दे देगा two five seven two point two. फिर आप two two three point three, two two three point eight को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कैलकुलेटर लिखा हुआ दे देगा two two three point eight. अब आप क्या करेंगे, अब आप इन दोनों को ऐड कर देंगे कैलकुलेटर से। तो कैलकुलेटर आपको जो आंसर देगा वो है negative five seven two zero point two और ये नेगेटिव और नेगेटिव क्या हो जाएगा? पॉजिटिव कितना? Two two three point eight. अब आप चाहें तो ब्रैकेट भी हटा दें, ब्रैकेट की ज़रूरत नहीं है। तो हीट ऑफ रिएक्शन आपके पास निकल के आ जाएगी negative five four nine six point four kilo joule per mole. तो आसान से न्यूमेरिकल्स थे, इतने मुश्किल नहीं है, बस आपको फॉर्मूला याद करना है और फॉर्मूले को अप्लाई करना आना चाहिए। तो आपने क्या करना है, बस प्रोडक्ट लेना है, उसकी वैल्यू में से किसकी वैल्यू निकाल देंगे, रिएक्टेंट की, तो आपके पास सिंपल रिएक्शन की हीट आ जाएगी। अगले लेक्चर में हम हीट ऑफ फॉर्मेशन के न्यूमेरिकल करेंगे।